हेलो एवरीवन, अगर आपने Indian Army rally का फॉर्म जो है वो फिल किया है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है, क्योंकि अब क्या हो रहा है कि आर्मी का फॉर्म फिल करने के बाद रैलियां जो हैं वो स्टार्ट हो चुकी हैं। तो आपको क्या करना है, रैली में कुछ इंपॉर्टेंट Documents लेके जाने हैं। उन्हीं Documents में मैं आज आप तीन Documents की बात करूँगा आपके सामने कि आप ये तीन डॉक्यूमेंट कैसे बनवाएँ और कहाँ से इनको बनवाना पड़ेगा और इनमें कितना टाइम लगेगा ये तीनों डॉक्यूमेंट आपके तैयार हो जाएँ। तो देखिए, यहाँ पे मैं तीन डॉक्यूमेंट जो है उनकी बात करूँगा, वो है स्कूल Character Certificate, आपका Police Character Certificate और आपका विलेज Character Certificate. ये तीन डॉक्यूमेंट आपको रैली में ले जाने पड़ेंगे। अगर आपकी वहाँ पर रनिंग वगैरह सारी निकल जाती है, उसके बाद आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, तो उसमें क्या है आपको एज अ प्रूफ ये डॉक्यूमेंट आपको वहाँ पर शो करने पड़ते हैं। तो आपको क्या करना है, वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना है और एंड तक बने रहना है, तभी आपको समझ में आ पाएगा कि कैसे और कहाँ से ये डॉक्यूमेंट आपको तैयार करवाने हैं। तो देखिए, मैं आपको नोटिफिकेशन में भी दिखा देता हूँ, आपके सामने जी नंबर पर दिया हुआ है स्कूल Character Certificate, जो कि school character certificate issued by school और कॉलेज प्रिंसिपल हेडमास्टर। यह आपको या तो ट्वेल्थ की मार्कशीट के साथ मिलता है, टेंथ की मार्कशीट के साथ भी मिलता है। अगर आपको नहीं मिला है तो आप सिंपली स्कूल जाइए और स्कूल जाकर ये जो है इसका फॉर्मेट आप किसी भी ऑनलाइन जो दुकान है उस पर से ले सकते हो और वहाँ पर जाकर आपको, मैं भी इसके बाद आपको फॉर्मेट भी दिखाऊँगा कैसा सर्टिफिकेट आपको लेना है। और उसके बाद आपको बस स्कूल का स्टैंप लगवाना है कि आपका कैरेक्टर जो है वो बिल्कुल परफेक्ट है। अब उसके बाद दूसरा दिया हुआ है इसमें एच नंबर पर character certificate, character certificate with photograph, इसमें फोटोग्राफ होना कंपलसरी है। Issued by village sarpanch municipal corporation with last six month from date of dispatch. अगर आप अपने विलेज सरपंच से या फिर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन से ये Character Certificate बनवा रहे हैं तो सिर्फ छः महीने पुराना हो सकता है। और दूसरा इसमें मोस्ट इंपोर्टेंट सर्टिफिकेट दिया हुआ है, वो दिया है आपका क्यू नंबर पर Police Character Certificate, ये होना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए मैं आपको अब इसके फॉर्मेट बता देता हूँ कि कैसे ये आपको तैयार करवाने हैं। ये देखिए, ये मैं मेरे सामने दिया हुआ है Character Certificate का जो फॉर्मेट है, इसी टाइप का आपको फॉर्मेट जो है किसी भी ऑनलाइन जो शॉप है जो फॉर्म फिलिंग की प्रोसेस करवाती हो, आप उससे जाके ये सब खरीद लें। ज़्यादा नहीं, पाँच रुपये दस रुपये का आपको ये पड़ेगा। फिर उसके बाद अपनी जो इन्फॉर्मेशन है उसमें आपको फिल करनी है और फिल करने के बाद आपको जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि यहाँ पर प्लेस और डेट और साथ में राउंड स्टैम्प यहाँ पर आपको लगवाना है। साथ ही साथ अब आप सरपंच या फिर हेडमास्टर या प्रिंसिपल किसी में से भी एक के साइन और उसकी सील यहाँ पे आपको लगवानी है, तभी ये वैलिड माना जाएगा। यानी ये जो सर्टिफिकेट है आपका कैसे हो गया, ये सर्टिफिकेट आपका school certificate plus village certificate, village character दोनों एक ही सर्टिफिकेट में आ गए। तो आपको दोनों अलग-अलग सर्टिफिकेट प्रिपेयर नहीं करवाने, सिर्फ एक ही सर्टिफिकेट आप प्रिपरेशन प्रिपेयर करवा सकते हो। अब दूसरा जो फॉर्मेट मैं आपको दिखा रहा हूँ वो दिखा रहा हूँ Police Character Certificate का। ये भी आपको किसी भी ऑनलाइन दुकान पे आपको मिल जाएगा, पाँच या दस रुपये का आपको ख़रीद लेना है। इसमें अपनी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिलअप करनी है। सारी इन्फॉर्मेशन फिलअप करने के बाद इस सर्टिफिकेट को आपको पुलिस स्टेशन ले जाना है। पुलिस स्टेशन में आपका क्या होगा, वहाँ पर वो चेक करेंगे। आप, अगर आपका कोई रिकॉर्ड फाउंड नहीं होता तो वो यहाँ पर एक राउंड स्टैम्प लगा देंगे। साथ ही साथ पुलिस इंचार्ज के यहाँ पर सिग्नेचर लगेंगे, पुलिस स्टेशन का नाम और जिस डेट ये आपने प्रोसेस करवाई है वो डेट यहाँ पर फिल होगी।
अगर मान लीजिए आप ये फॉर्मेट पुलिस स्टेशन नहीं ले जाते हैं, लेकिन फिर भी वो आपको बना के दे देंगे। आपको सिर्फ पुलिस स्टेशन में विजिट करना है और आपको बताना है कि सर मेरी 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 ऐसे ऐसे रैली की जो भर्ती है उसके लिए मुझे पुलिस Character Certificate चाहिए, तो वो आपको वहीं से थाने से ही निकाल के दे देंगे, वो वैलिड होगा। और अब बात करते हैं कि इसमें जो टाइम है वो कितना कंज्यूम होगा। तो देखिए ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस नहीं है। आप ये जो कर रहे हो वो आप दो दिन के अंदर भी कर सकते हो, है ना। इसमें बिल्कुल भी आपको ऐसा नहीं है दस पंद्रह दिन लगेंगे या फिर ज़्यादा टाइम लगेगा। आप ये जो काम है वो दो दिन के अंदर भी कर सकते हो। पहले अपने स्कूल जाइए या फिर सरपंच के पास जाइए, वहाँ से आपका विलेज कैरेक्टर और स्कूल कैरेक्टर तैयार हो जाएगा। दूसरे दिन आप पुलिस पुलिस स्टेशन चले जाइए, वहाँ से आपका पुलिस Character Certificate तैयार हो जाएगा। तो ये झंझट आप अपना जल्दी से ख़त्म कर लो, इससे क्या होगा आपको जो रैली भर्ती में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। Thank you so much video देखने के लिए। अगर इसके बाद भी कोई डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में मैंने टेलीग्राम की लिंक दे दी है। ये पब्लिक के लिए हमारा ग्रुप टेलीग्राम का ओपन है, आप लोग भी इसमें जाकर कमेंट कर सकते हो, अपनी डाउट को पूछ सकते हो। Thank you so much, जय हिंद।